एक और मशहूर अदाकार की शादी हो गई और अदाकार ने सारी ही शादी में अपनी दुल्हन को ऐसे छुपा कर रखा जैसे कोई जन्नत से उतरी हुई हूर हो। कौन से हैं वो मशहूर अदाकार और कैसी हैं उनकी दुल्हन, दिखाएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको शोबिज़ से आने वाली हर नई अपडेट का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन, पिछले कुछ अरसे से शोबिज़ इंडस्ट्री में बहुत सी शादियां हुई, लेकिन आपने शायद ही ऐसी शादी पहले कभी देखी हो। हमेशा आपने शादी की ऐसी तस्वीर ही देखी जिसमें दुल्हन और दूल्हा की तस्वीर आपको देखने को मिली, लेकिन इस शादी में मशहूर अदाकार ने अपनी दुल्हन को ऐसे छुपा छुपा कर रखा जैसे वो कोई हीरा हो। नाज़रीन, आप समझ तो गए होंगे कि हम किस मशहूर अदाकार की बात कर रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मशहूर अदाकार उमर खान की, जो कि कंटेंट क्रिएटर हैं और उन्हें युखानों के नाम से पुकारा जाता है और उन्हें युखानों के नाम से भी जाना जाता है। उमर खान मशहूर यूट्यूबर हैं और लोगों में काफ़ी फेमस हैं। कुछ अर्सा पहले उन्होंने अनाउंस किया था कि वो शादी करने वाले हैं और अब उन्होंने अपनी शादी की तस्वीर शेयर की हैं। पहले उन्होंने अपनी बारात की तस्वीर शेयर की और इन तस्वीर में भी उन्होंने दुल्हन को छुपा छुपा कर रखा। दुल्हन को बैक से या साइड से ही दिखाया गया, दुल्हन का चेहरा वाज़ेह तौर पर कोई भी देख ना सका। अदाकार ने अपनी दुल्हन को छुपा कर रखा और अब उमर खान ने अपने वलीमे की तस्वीर भी शेयर कर दी हैं। वलीमे की तस्वीर में भी आप देख सकते हैं कि उमर खान की तस्वीर तो सामने से शेयर की गई हैं, लेकिन दुल्हन की तस्वीर या तो साइड पोज हैं या फिर बैक से ली गई हैं। उनका चेहरा बआसानी देखा नहीं जा सकता, बल्कि उनके चेहरे को वाज़ेह तौर पर छुपाया गया है। उमर खान की बारात पर ब्राइड ने रेड लहंगा पहना, जबकि वलीमे पर ब्राइड ने लाइट से कलर की फ्रॉक पहनी। लेकिन दोनों ही दिन दुपट्टे से दुल्हन को इस तरीके से कवर किया गया था कि उनका चेहरा सोशल मीडिया कि उनका चेहरा कैमरे की आंख मुक़य्यद ना कर सके और उन्होंने अपनी दुल्हन की ऐसी ही तस्वीर शेयर की जिनमें दुल्हन का चेहरा दिखाई ना दे सके। आपने ऐसी पहली ही कोई शादी देखी होगी जिसमें दुल्हन को इस तरीके से छुपाया गया हो।
और दुल्हन का चेहरा शादी पर ना दिखाया गया हो, वरना शोबिज़ में ऐसी शादियां देखने को नहीं मिलती। मशहूर यूट्यूबर उमर ख़ान ने अपनी बीवी को मुकम्मल तौर पर कवर किए रखा और कोई भी उनका चेहरा नहीं देख सका, जिससे साफ जाहिर होता है कि वो सोशल मीडिया पर अपनी दुल्हन को बिल्कुल भी दिखाना नहीं चाहते। खैर जो भी है, इस नए नवेले जोड़े को, इस नए कपल को हम इनकी ज़िंदगी की शुरुआत पर मुबारकबाद पेश करते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।